जमशेदपुर की रहने वाली पूर्णिमा महतो, जिनको पद्मश्री अवार्ड 2024 से नवाजा जाएगा, इस बार इनके नाम की घोषणा हो चुकी है। इस वक्त हमारे साथ हैं। आर्चरी के क्षेत्र में दिए गए योगदान को लेकर इनको ये अवार्ड मिल रहा है और इससे पहले भी इनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिल चुका है और अब पद्मश्री अवार्ड मिल रहा है। ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि है मैडम के लिए और खासकर जमशेदपुर के लोगों के लिए। जमशेदपुर जैसे छोटे से शहर से निकलकर देश और विदेश में आर्चरी की आर्चरी की दुनिया में नाम कमाने वाली पूर्णिमा महतो जी हमारे साथ हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है Jharkhand Times में।
Thank you, thank you very much.
सबसे पहले तो मैम आपको मैं इस पुरस्कार के लिए, पद्मश्री पुरस्कार के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ। कैसा सफ़र रहा मैम आपका? ये छोटे से शहर जमशेदपुर से निकलकर देश विदेश में अपने देश का परचम लहराया आपने, कैसा सफ़र?
बहुत अच्छा था वो, बहुत ऑब्स्टेकल आए, बहुत टेढ़े-मेढ़े रास्ते बट समहाउ चलते जा रहे हैं और अच्छा होते जा रहा है। हाँ, स्टार्टिंग जमशेदपुर मैं बिरसा नगर की रहने वाली हूँ, वहीं से आर्चरी शुरू की हूँ और हम लोग 4-5 भाई-बहन हैं। पापा बहुत सपोर्टिव, मम्मी भी बहुत सपोर्टिव। अभी पापा-मम्मी नहीं है, उन लोग रहते तो बहुत खुश होते कि आज मुझे पद्मश्री मिल रहा है। बहुत अच्छा लगता है और सभी का आशीर्वाद और सबका सपोर्ट से ही ये मिला है, किसी एक जन का तो नहीं बोल सकते। सभी सपोर्टिव है, इसलिए इस जगह मैं पहुँची हूँ। सबको थैंक यू.
अच्छा मैम, इसकी शुरुआत किस तरह से हुई? आर्चरी को ही क्यों चुना आपने?
देखिए उस टाइम देखिए हमारे टाइम में जब हम लोग बच्चे थे स्कूल से आके सभी लोग बाहर, जैसे आजकल बच्चे खाली टीवी देखते हैं या मोबाइल में गेम खेलते हैं, उस टाइम ऐसे कुछ नहीं था। हम लोग स्कूल से आते थे एंड सीधा बैग रख के थोड़ा नाश्ता वास्ता करके सीधा बाहर खेलने खेलने जाके, तो मैं आर्चरी ग्राउंड था वहाँ पे, ईडन इंग्लिश स्कूल में आर्चरी हुआ करता था। मैं वहाँ जाके बैठ के देखती थी और मैं बहुत छोटी थी और पतली दुबली थी। मैं सोचती थी कि मैं कर पाऊँगी या नहीं आर्चरी करने में, मतलब वो तो टानने में तो ताकत लगेगा। मैं उनको जाके पूछी कोच को कि मैं कर सकती हूँ, तो उन्होंने कहा एकदम कर सकते हैं। फिर मैं शुरू कर दी वहाँ पे, बहुत मज़ा आता था स्टार्टिंग में, क्योंकि हम लोगों का टारगेट दूर में रहता था, तो फिर क्योंकि हमारे पास साइट नहीं होता था, तो साइट हम लोग वो जो पीछे टेरेस रहता था उसके ऊपर जो कपड़े सूखते थे उसमें एम लेके चलाते थे, तो बहुत मज़ा आता था। लेकिन बीच में बंद हो गया वो ग्राउंड, पर प्यार मतलब आप एक लगाव सा हो गया था। तो दोबारा फिर इधर-उधर देखे तो बोला कि बर्मा माइंस में आर्चरी होती है। फिर बर्मा माइंस जाने लगे, तो बर्मा माइंस मेरे घर से काफ़ी दूर है, करीब 12 किलोमीटर होंगे। तो फिर पापा एक साइकिल खरीद के दिए कि इतनी छोटी सुबह में कैसे जाओगी, तो पापा को बोला हम साइकिल खरीद दीजिए, हम चले जाएंगे। बस तो तब चलती नहीं थी सुबह सुबह। मैं 5 बजे घर से निकलती थी, वहाँ जाके प्रैक्टिस करती थी। और क्योंकि मैं अकेले वहाँ जाती थी, सुबह सुबह तो इतना कोई बच्चे आते नहीं थे, तो वो जो धनुष लगाने में मुझे बहुत तकलीफ होती। तो वहाँ पे लोकल वहाँ के लोग जब जॉब के लिए साढ़े पाँच बजे जाते थे तो उस जगह मैं उनको बताती कि आप ऐसे करके स्ट्रिंग मेरा लगा दीजिएगा, मैं ऐसे बैंड करूँगी अपना बो, तो वो ऐसे करके वो स्ट्रिंग लगाते थे, फिर शूटिंग करती थी, फिर साढ़े नौ बजे वहाँ से फिर घर आती थी। तब हमारा स्कूल साढ़े ग्यारह बजे से, मैं रामकृष्ण मिशन लेडी इंद्र सिंह में पढ़ी हूँ। फिर फिर घर जाके फ्रेश होके खाना खा के फिर साढ़े ग्यारह बजे स्कूल आती। तो मैं, मे- मेरा ऐसे ही जर्नी चला। फिर मैं टेंथ देने के बाद जब मुझे कैंप में चांस मिला, फिर मैं ए, ए, कैंप में चांस जैसे मिला अच्छा किए और मैं इंडियन टीम में सिलेक्ट हो गई 93 से। मैं 87 से आर्चरी शुरू की हूँ। इस दौरान जो क्लब से खेलती थी वो भी टाटा स्टील का था। फिर मुझे जॉब ऑफर में मेरा अचीवमेंट अच्छा था, मतलब मैं नेशनल गेम्स में छः गोल्ड जीती थी 94 एशियन गेम्स में, तो मुझे ऑफर मिला था टाटा स्टील से। तब तक मैं 18 इयर्स की नहीं हुई थी। तो फिर मुझे मतलब ट्रेनी हिसाब से रखा गया एज ए कॉन्ट्रैक्ट में। उसके बाद मैं जॉब में आई 18 इयर्स से। तो मैं 18 इयर्स से टाटा स्टील टाटा स्टील को बहुत बहुत धन्यवाद, मतलब मेरा लाइफ को इस तरह इस जर्नी में उनका बड़ा हाथ है। ऑफ कोर्स मेरा मम्मी पापा सबसे पहले, उसके बाद टाटा स्टील। उन्होंने मुझे इतना अच्छा से ग्रो किया और मैं एज ए कोच भी बनी हूँ। जब मतलब जब मेरा अपना स्पोर्ट्स करियर ख़त्म हुआ, मुझे कोच का ऑफर आया यहीं से, मैं मैं एज ए कोच यहीं रह गई। तो मैं टाटा आर्चरी एकेडमी भी 96 में खुल गया था और मुझे कोच का ऑफर भी मिल गया था, मैं कोच ही और तब से मैं इंडियन टीम में कोच हूँ, कंटिन्यू कर रही हूँ और मेरे बच्चे बहुत अच्छे कर रहे हैं, आगे और अच्छा करेंगे। सबका एक ड्रीम होता है कि ओलंपिक में कुछ अच्छा करें, तो मेरा भी ऐसे ही एक ड्रीम है कि मेरे बच्चे अच्छे करें ओलंपिक।
अच्छा मैम अच्छा मैम, आपने कई छात्राओं को, कई स्टूडेंट्स को आपने सिखाया होगा, सबसे अच्छी स्टूडेंट्स आपकी कौन रही?
हाँ, ऐसे नहीं, अच्छी बुरे नहीं होते, सब स्टूडेंट अच्छे होते हैं। मेरे लिए सब बराबर है। मेरे मेरे साथ जो भी अच्छे स्टार्टिंग में प्रणीता, रीना जो भी ये लोग अचीव किए, उन लोग उस लेवल में, वर्ल्ड लेवल में उस टाइम में अचीव किया। जयंत, राहुल, बोलिए सब बहुत अच्छे बच्चे लोग, बहुत अच्छे बच्चे निकले हैं। फिर ऑफकोर्स दीपिका तो है ही, दीपिका बहुत अच्छी ना कमाई आर्चरी में, यहाँ से पास आउट। अभी अंकिता, कोमोलिका, भजन है, तो कंटिन्यूअसली हम लोग का लड़की निकलते जा रही है। फिर राहुल है, जयंत है, तो बहुत अच्छे बच्चे लोग यहाँ से निकले हैं।
जैसे दीपिका ने मैम बहुत ज़्यादा अपने देश का नाम रोशन किया, तो दीपिका को लेकर आपको था कि वो अच्छा करेगी अपने आगे जाकर?
हाँ, करेगी। देखिए सबका एक उतार चढ़ाव आता है, सब सब में होता है। दीपिका अच्छा करेगी, अभी फिर से आ रही है, आप लोग देखिएगा वो अच्छा करेगी, बहुत अच्छा करेगी। दीपिका में टैलेंट है, वो करेगी। कोमोलिका है, अंकिता है, भजन है, ये लोग बहुत अच्छा करेंगे। इंडियन अभी इंडियन आर्चरी का मतलब सिनारियो का अलग है, मतलब इंडियन आर्चरी अभी बहुत ऊपर है। बहुत सारे लड़कियां बाहर के आई, ऐसे नहीं कि टाटा आर्चरी एकेडमी, हरियाणा की लड़कियां, पंजाब की लड़कियां बहुत अच्छा कर रही हैं, बहुत अच्छे लड़कियां हैं, अच्छा है, अच्छा वर्ल्ड में नाम है।
तो यहाँ के भी बच्चे अच्छा कर रहे हैं। तो सब मिला के ग्रुप वाइज़ सभी अच्छा कर रहे हैं, तभी जाके इंडियन हमारा इंडियन आर्चरी ऊपर गया। तो ये बहुत बड़ी बात है।
अच्छा, आज झारखंड में की लड़कियां जो हैं वो आर्चरी पे ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, तो क्या आर्चरी में स्कोप है उनकी लाइफ का कुछ?
हाँ, हाँ, एकदम आर्चरी में इसको हाँ, इक्विपमेंट्स थोड़ा अ, महँगे होते हैं। स- हाँ, हमारे अ, गवर्नमेंट भी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे खेलो इंडिया चल रहा है, फिर झारखंड में बहुत सारे इंस्टीट्यूट खुले जहाँ आर्चरी हो रहा है, एक्सीलेंट सेंटर है, तो आर्चरी सपोर्ट कर रहे हैं एंड आर्चरी में आगे चल के बहुत सारे जॉब भी हैं, तो लड़कियों के लिए बहुत अच्छा है एंड एकदम आगे आना चाहिए, सबको बाहर निकल के एकदम स्पोर्ट्स में आए, स्पोर्ट्स हेल्दी होंगे, माइंड अच्छा होगा।